दोस्तों, अगर एक ऐसा डिवाइस बनाया जा रहा है, एक ऐसा सेटअप लगाया जा रहा है जो कि 10 की पावर माइनस ट्वेंटी वन मीटर्स के भी वेरिएशन को चेक कर ले, डिटेक्ट कर ले और कंफर्मेशन का मैसेज जो है जर्मनी, इटली और बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स के जो साइंटिस्ट हैं उनको भेज दे, ये कह के कि हाँ भाई हमने प्रूव कर दिया है कि Gravitational Waves एग्जिस्ट करती है। How can you make sure कि जो वाइब्रेशन उसने पकड़ा है, जो डिस्टर्बेंस उसने पकड़ा है, वो ग्रेविटेशनल वेव का है या वो किसी वोल्केनिक इरप्शन का है? क्योंकि धरती तो तब भी हिलेगी। और तो और अगर इतना ज़्यादा सेंसिटिव आपने बनाया है इस पर्टिकुलर सेटअप को जो कि 10 की पावर माइनस ट्वेंटी वन मीटर के भी थोड़े से मूवमेंट को पकड़ लेता है, तो अगर बगल से कोई गाड़ी निकल गई तो भी तो उसमें कुछ वेरिएशन आ रहा होगा। दोस्तों मैं बात कर रहा हूं LIGO की, L I G O LIGO, जहां पे चार-चार किलोमीटर लंबी की दो ब्रांचेज हैं, चार-चार किलोमीटर लंबाई की दो ब्रांचेज हैं और जो 90 डिग्री एंगल पे हैं एक दूसरे से। ये जो ब्रांचेज हैं इनके एंड पे लगे हुए हैं कुछ मिरर्स और इनके अंदर लेजर डाली जाती है। वो जो लेजर है वो उन मिरर से टकराती है और जब वापस आती है तो अगर दोनों लेजर जो हैं वो दोनों लेजर चार-चार किलोमीटर जाके वापस आ रही हैं और कोई भी वेरिएशन नहीं है, तो जब वो दोनों टकराएंगी तो उनका जो मुझे रिजल्ट मिलेगा वो नल मिलेगा। नल रिजल्ट की जब बात करते हैं दोस्तों तो अपने को सीधी सीधी बात पता चलती है जो होती है माइकलसन साहब के माइकलसन एंड मोर्ले एक्सपेरिमेंट में, जहां पे ईथर है या नहीं उसके बारे में बात हुई थी और वहां से चालू हो गई थी रिलेटिविटी। जब रिलेटिविटी चालू हुई थी, लॉरेंस ट्रांसफॉर्मेशंस आए थे, वहां पे आए थे आइंस्टाइन साहब और उनने भी दी थी थ्योरी रिलेटिविटी की, उनने दी थी थ्योरी General Relativity की और वहां से हमें मिली थी ग्रेविटी और वहां जिक्र हो गया था Gravitational Waves का। और Gravitational Waves को डिटेक्ट करने के लिए जो LIGO फैसिलिटी है वहां पे यूज होता है वही सेटअप, लेकिन बहुत सारे इंप्रोवाइजेशंस के साथ। सेटअप कैसा है? सेटअप वैसा ही है जैसा कि माइकलसन साहब ने यूज किया था, जिनने दिया था अपने उस टाइम का या फिर साइंस या फिजिक्स की फील्ड का सबसे बड़ा, सबसे क्रूशियल नल एक्सपेरिमेंट, यानी वो रिजल्ट, वो एक्सपेरिमेंट जिसका रिजल्ट जो था वो नल था, यानी जो चाह रहे थे वैसा नहीं मिला था, लेकिन उसने सोच को ही बदल दिया, समझ को ही बदल दिया था। LIGO के अंदर दोस्तों ये सब कैसे मुमकिन है, कैसे पॉसिबल होता है कि अगर मैं इस छोटे से वेरिएशन को 10 की पावर माइनस ट्वेंटी वन मीटर के वेरिएशन को तो पकड़ पा रहा हूं, लेकिन मैं ट्रक के जाने से, रेलगाड़ी के चलने से, थरथराने से, बिजलियों के गिरने से जो वाइब्रेशन हो रहे हैं उनको इग्नोर कर देता हूं। होता क्या है दोस्तों, यहां पे टेक्निक जो यूज होती है वो है नॉइज कैंसिलेशन की। तुमने अगर हेडफोन लगा रखे हैं तो हेडफोन्स के अंदर भी एक्टिव नॉइज कैंसिलेशन होता है। होता क्या है कि सॉफ्टवेयर जो है कोडिंग के थ्रू ऑलरेडी कुछ नॉइजेज जो हैं उनको पकड़ता है और उनकी प्रोसेसिंग करता है और उनकी सैंपलिंग करके वो जो सिग्नल आ रहा है उसमें से उन नॉइजेज को काट देता है। और ऐसा ऑलमोस्ट हर एक जो डिजिटल सिग्नल प्रोसेसिंग का सेटअप है वहां पे यूज होता है, चाहे वो लैपटॉप हो, चाहे स्क्रीन हो, चाहे वो अपने ऑडियो डिवाइसेस हो, सब जगह होता है। तो वैसा करना LIGO के बड़े महारथियों के लिए कोई बड़ी बात नहीं थी।
बस फर्क इतना था, वहां पे प्रिसीशन बहुत ज्यादा चाहिए था, क्योंकि वहां पे अगर गलती होती है और उस गलती को प्रोपोगेट कर दिया जाता है और कम्युनिकेट कर दिया जाता है एक साइंटिफिक कम्युनिटी से, तो वहां पे नाक कट सकती है। लेकिन ऐसा हुआ नहीं दोस्तों, क्योंकि इतना रोबस्ट सिस्टम बनाया गया कि नॉइज कैंसिलेशन जो है दो तरीके से करी गई। एक होती है एक्टिव नॉइज कैंसिलेशन, एक होती है पैसिव नॉइज कैंसिलेशन। यानी एक तो सॉफ्टवेयर के माध्यम से करी गई, दूसरी करी गई हार्डवेयर को ऐसा डिजाइन किया गया कि उस हार्डवेयर के अंदर हल्का से हल्का वाइब्रेशन जो है, जो बाहर के एक्सटर्नल फैक्टर के कारण है, जो कि पूरे सिस्टम पे लग रहा है, उसको कैंसिल करा जा सके। जो मिरर होते हैं जिनको यूज किया जाता है दोस्तों, वो मिरर भी बड़े क्लासिक हैं। वो मिरर होते हैं 40-40 किलो के, तो जहां पे कहीं ना कहीं सोचो बेसिक सा बेसिक एक फॉर्मूला जो लगता है, बेसिक एक लॉ लगता है, जो है न्यूटन साहब का लॉ ऑफ इनर्शिया, वो भी काम कर जाता है। यानी मैं एक ऐसा सेटअप यूज कर रहा हूं जहां पे मैं ये प्रूव करूंगा कि हाँ भाई, जो ग्रेविटी का फिनोमेना है वो वैसा नहीं है जो न्यूटन साहब ने बोला था, लेकिन उस फिनोमेना के अंदर जो स्टेबिलिटी है, जो नॉइज कैंसिलेशन है, वहां पे जो सबसे बेसिक लेवल पे जाके मैं यूज कर रहा हूं एक टेक्निक, वो यूज कर रही है इनर्शिया को जो न्यूटन साहब ने दी थी। यानी हमने न्यूटन साहब के ही एक लॉ को यूज करके न्यूटन साहब के एक दूसरे लॉ के अगेंस्ट जो एक फिनोमेना जो प्रपोज हुआ था उसी को हमने प्रूव कर दिया कि ये सही है, ये गलत। लेकिन दोस्तों बात इतनी नहीं है, ये जो 4 किलोमीटर लंबी टनल है जिसके अंदर लेजर डाली जाती है, उस टनल के अंदर हवा अलाउड नहीं है, डस्ट अलाउड नहीं है। क्यों? क्योंकि हवा और डस्ट के अंदर जो पार्टिकल्स हैं उनका ब्राउनियन मोशन तो होता ही रहेगा। अगर ब्राउनियन मोशन हो रहा है और मैं 10 की पावर माइनस इक्कीस मीटर की बात कर रहा हूं प्रिसीशन की, तो अगर उस ब्राउनियन मोशन के चलते अगर वहां पे जाके मोमेंटम ट्रांसफर हो गया at that particular level on the mirror और थोड़ा सा भी वेरिएशन आया तो गड़बड़ हो जाएगी। अगर कोई डस्ट पार्टिकल जाके मिरर पे चिपक गया और लेजर उस जाके डस्ट पार्टिकल से टकरा गई और डस्ट पार्टिकल को एनर्जी ट्रांसफर हुई और वो डस्ट पार्टिकल वहां पे जल उठा तो मेरा मिरर खराब हो जाएगा, और अगर मिरर खराब हो गया तो पूरा सेटअप ही गड़बड़ा जाएगा, मुझे गलत रिजल्ट आने लग जाएंगे और मुझे पूरा का पूरा एक्सपेरिमेंटल सेटअप चेंज करना पड़ेगा। इतना ही नहीं है दोस्तों, अगर बीच में डस्ट पार्टिकल या हवा है तो लेजर जो जा रही है वो उन पार्टिकल से टकरा के इधर उधर रिफ्लेक्ट भी हो सकती है और वहां पे भी मुझे वो गलत सिग्नल दे सकती है। तो क्या किया गया? किया यह गया कि जेट के जैसे इंजन होते हैं ना, वैसे जेट इंजन लगाए गए, लेकिन यहां पे काम उल्टा था। यहां पे जो जेट इंजन थे उनका काम था सक्शन, और उन्हें सकआउट करी थी हवा। तकरीबन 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 40 दिन लगे थे और 10,000 मीटर क्यूब हवा को बाहर खींचा गया उन टनल्स के थ्रू। इतना ही नहीं, उन टनल्स के अंदर टेम्परेचर भी बढ़ाया गया जिससे कि वहां पे जो एनर्जाइज होके गैसियस पार्टिकल्स जो हैं वो बाहर निकल जाएं। तकरीबन 150 से 170 डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर भी बढ़ाए गए। इतने से भी जब काम नहीं बना और वहां पे आयन पंप्स यूज करे गए। आयन पंप्स ने क्या किया, जो हवा के पार्टिकल्स हैं उनको थोड़ा सा इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल अगर पार्टिकल है तो उन पे इलेक्ट्रिक चार्ज इंड्यूस कर दिया और फिर फील्ड की मदद से उन सबको हटा दिया। अब बात ये आई कि इतना सब कुछ करा तो क्या एक बार करके काम बन गया? बिल्कुल दोस्तों, बाकी सारी चीजें जो है वो तो एक बार ही करी गई, हवा जो निकाली गई वो एक बार ही निकाली गई, जो जेट के इंजन टाइप की बड़ी बड़ी मोटर और पंप लगाए गए उनसे जो सकआउट किया गया वो भी एक बार ही किया गया। लेकिन क्योंकि जब लेजर आती है तो कोई ना कोई एक आधा पार्टिकल इधर उधर से तो आ ही जाता है जो टकरा जाएगा। यहां पे एक फिनोमेना है जिसको कहते हैं आउट गैसिंग। क्यों भाई? वो जो पूरा वैक्यूम का मैंने सेटअप किया है वो अंदर जो प्रेशर है वो है तकरीबन 10 की पावर माइनस बारह, बाहर एटमॉस्फेरिक प्रेशर। अब अगर जो मेरा मेटल होता है तो वहां पे एक फिनोमेना जो मैंने अभी बोला उसको कहते हैं आउट गैसिंग। उसमें क्या होता है, जो मेरा पर्टिकुलर मेटल का पीस है, देखिए होता क्या ना दोस्तों, अपने जो मेटल के पीसेस हैं जो अपने अर्थ पे हैं, अगर उनके अंदर कोई वॉइड है और वॉइड के अंदर एयर है तो उस एयर पे ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि एटमॉस्फेरिक लेवल पे अगर एयर घुसी है तो बाहर भी टेम्परेचर वन एटीएम है और अंदर उस एयर ने जो वॉल्यूम ऑक्यूपाई किया वो भी वन एटीएम प्रेशर पे किया है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन अगर मैं उस पर्टिकुलर पीस को उठा के स्पेस में ले जाऊंगा तो स्पेस का प्रेशर बहुत कम है, यानी अब अंदर की जो हवा है उसके पास ज्यादा प्रेशर है और बाहर प्रेशर कम है। अगर डिफरेंस ऐसा माने तो स्पेस का प्रेशर अगर मैं मानूं 10 की पावर माइनस छह और जो हवा है जो कि कैविटी में ट्रैप है उसका प्रेशर है वन एटीएम, यानी there is a gap, there is a gap of order of ten to the power six. तो यहां पे वो जो हवा है वो पॉप करके बाहर निकलेगी और इस फिनोमेना को मैं कह सकता हूं कि आउट गैसिंग हो रही है। अब इसी चीज को मैं देखूं जो LIGO की टनल्स है उनके अंदर, तो वहां पे मेटल यूज हुआ है और जो मेटल है वो भाई धरती पे ही बना हुआ है, ठीक है, भयंकर प्रिसीशन के साथ पूरा ध्यान रख के उन मेटल्स को बनाया गया, उन ट्यूब्स को बनाया गया, लेकिन कहीं ना कहीं कोई ना कोई हवा का पार्टिकल तो रह गया होगा ना अंदर, थोड़ी सी हवा तो अंदर रह गई होगी। तो जब मैं अंदर का वैक्यूम कर देता हूं 10 की पावर माइनस बारह, तो वहां पे जो प्रोसेस है आउट गैसिंग का वो होने लग जाता है। यानी here and there few particles can come out in the format of outgassed particles from the metal tubes. अब अगर लेजर उस वक्त हर वक्त भागे जा रही है, आ रही है, जा रही है, आ रही है, जा रही है, तो वो जो पार्टिकल हैं वो भी तो थोड़े आयोनाइज हो जाएंगे। अब वो जो पार्टिकल आयोनाइज हुए लेजर के कारण, उन पार्टिकल्स को जो आयन पंप्स है वो अपनी साइड खींच के they just get rid of them. तो कुल मिला के पूरी कोशिशें करी जाती है कि वो जो ट्यूब्स हैं उनके अंदर बहुत सॉलिड वैक्यूम मेंटेन किया जाए। इससे ज्यादा वैक्यूम सिर्फ एक जगह मेंटेन्ड है, वो है स्विट्जरलैंड में। नहीं, कोई टूरिस्ट डेस्टिनेशन नहीं है, लेकिन स्विट्जरलैंड के अंदर है अपने पास लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर, वहां पे इससे ज्यादा पावरफुल वैक्यूम मेंटेन्ड है। उसके बाद जो पावरफुल वैक्यूम मेंटेन्ड है ऑन अर्थ वो है LIGO के अंदर।
ठीक है, आपने वैक्यूम मेंटेन कर लिया। अब बात आती है लेजर की। तो लेजर कौन से यूज करते हैं? तो देखिए दोस्तों, ऐसा है जो लेजर है वो ये जो अपनी उंगली होती है, इसका ये जो नेल है तकरीबन ये एक सेंटीमीटर के आसपास का है, तो एक सेंटीमीटर का ही एक क्रिस्टल यूज होता है जिससे कि लेजर जनरेट होती है दो वोट की। वो जो दो वोट की लेजर है उसी को बार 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 प्रोसेस कर करके कर करके कर करके उसको पहुंचा दिया जाता है 200 वोट तक, और देन रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसकी पावर बढ़ाई जाती है। यानी इनिशियली एक लेजर चालू होती है दो वोट पावर से और फिर उसको बढ़ा बढ़ा के बढ़ा बढ़ा के ले आ जाता है 200 वोट तक, and then it is improvised और इंप्रूव्ड रिक्वायर्ड जो अपनी नेसेसिटीज है उनके हिसाब से। ये बात भी समझ में आ गई। क्या लेजर अब जब चलती है तो माइकलसन मोर्ले का जो एक्सपेरिमेंट था उसमें तो ये था भाई एक इस ब्रांच में गई लाइट, एक इस ब्रांच में गई लाइट, वापिस आई, दोनों इंटरफेयर किया और उन्होंने देखा कि भाई नल रिजल्ट आ रहा है क्या। अगर नल रिजल्ट आ रहा है यानी दोनों बात बराबर है, नहीं तो वहां पे मुझे फ्रिंजेस मिलनी चाहिए थी। अब अगर मैं बात करता हूं 10 की पावर माइनस इक्कीस मीटर को डिटेक्ट करने की, तो 4 किलोमीटर का जो डिस्टेंस है लेजर के बीच का जाके वापस आने का, वो सफिशिएंट नहीं है। मुझे चाहिए तकरीबन तकरीबन 1200 किलोमीटर का डिस्टेंस। लेकिन 1200 किलोमीटर का डिस्टेंस अगर मैं बनाना चाहता हूं तो अर्थ का कर्वेचर पिक्चर में आ जाएगा। 1200 किलोमीटर लंबाई की एक टनल बनाऊंगा तो वो टनल जो है वो अर्थ के कर्वेचर के साथ घूमती हुई दिखेगी। तो उस केस में मैं क्या करूंगा, लेजर तो लाइन ऑफ साइट है, फिर वो तो सीधी निकलना चाहेगी। और भाई 1200 किलोमीटर लंबी जो मैं लेजर बनाऊंगा तो क्या वो पूरी पावर सस्टेन कर पाएगी? इसके लिए दोस्तों फिजिक्स की ही मदद लेके एक होती है फैब्री पैरो कैविटी, ये यूज करी जाती है जिसके अंदर मल्टीपल रिफ्लेक्शन करवाए जाते हैं उन 4 किलोमीटर लंबी टनल के अंदर, और लेजर की जो लाइट है उसको तकरीबन 200-300 राउंड कटाए जाते हैं, जिससे कि उस लेजर को लगता है कि उसने तकरीबन 1200 किलोमीटर ट्रेवल करे हैं। एग्जैक्ट नंबर जो है वो है 1120 किलोमीटर। यानी कि मैं 4 किलोमीटर लंबी जो टनल है उसके अंदर फिजिक्स की हेल्प से और एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजीज की हेल्प से मैं उस लेजर को 1120 किलोमीटर घुमाता हूं, फिर जाके वो मेरे फोटो डिटेक्टर पे गिरती है, जहां पे वो बताती है कि भाई फ्रिंजेस हैं या नहीं। फ्रिंजेस से दोस्तों तुम्हारे दिमाग में बात चमक गई होगी, बिल्कुल बात वही है, बात यहाँ पे होती है इंटरफेरेंस की। तो इंटरफेरेंस पैटर्न ही ऑब्जर्व किया जाता है। अब जो अगर अपन बात देखें तो 2015 में जब Gravitational Waves डिटेक्ट हुई थी तो ऐसा नहीं था कि सब बैठे थे, वेव आई, उनने स्क्रीन पे देखा डिटेक्शन हुआ और सबने तालियां बजाई और जाके बोला बता दो दुनिया को कि ग्रेविटेशनल वेव दिख गई है। नहीं दोस्तों, ऐसा नहीं हुआ था। हुआ क्या था कि सिग्नल जनरेट हुआ था और एक मैसेज आया था रात को, और जब उस मैसेज को लोगों ने पढ़ा, जो रिसर्च एसोसिएट्स थे, जो वहां पे स्कॉलर्स थे, जो अपनी पीएचडी का काम कर रहे थे, जो वहां पे साइंटिस्ट थे, रिसर्च कर रहे थे, उनने जब उस मैसेज को पढ़ा तो उनको लगा कि हो सकता है कि कोई टेस्ट सिग्नल भेजा गया हो, उस टेस्ट सिग्नल के रेस्पॉन्स में ये मैसेज आया हो। क्यों? क्योंकि वो जो सेटअप है उसको टेस्ट करना, उसको कैलिब्रेट करना भी जरूरी है और उसके लिए एक आर्टिफिशियल सिग्नल भेजा जाता है कभी-कभी, जिसके कारण एक जो आउटपुट जनरेट होता है वो वैसा जनरेट होता है जैसे कि कोई डिटेक्शन हुआ, जस्ट टू चेक कि हाँ भाई सिस्टम सही काम कर रहा है कि नहीं। लेकिन जब चेक किया गया, जर्मनी में जो टीम थी उससे चेक किया गया, इटली की टीम से चेक किया गया और अमेरिका में जो दो सेंटर से दोनों की टीम से चेक किया गया, तो इट वाज फाउंड आउट कि भाई हमने तो कोई टेस्ट सिग्नल भेजा ही नहीं है। तो अगर टेस्ट सिग्नल नहीं भेजा है तो यहां पे ये ऑब्जर्वेशन क्यों आई और LIGO ने मैसेज क्यों भेजा। LIGO का जो सेटअप है दोस्तों, वहां पे जो अलग-अलग पार्ट हैं, वहां पे लेजर का एक रोल है, वहां पे जो ऑप्टिक्स है उसका एक रोल है, टनल में जो वैक्यूम है उसका एक रोल है, लेकिन एक और बड़ा रोल है वो है डाटा कंप्यूटेशन सेंटर का, क्योंकि LIGO खूब डाटा जनरेट करता है, तकरीबन thousand GB data per day generate होता है। अभी तक LIGO इतना डेटा जनरेट कर चुका है कि अगर मैं हर सेकंड बैठ के एक बिट डेटा को रीड करूं तो मुझे तकरीबन 35.7 मिलियन साल लग जाएंगे अभी तक का जितना डेटा LIGO ने जनरेट करा है उसको पढ़ने में। यानी कंप्यूटेशनल पावर्स बहुत ज्यादा हैं, डेटा बहुत जनरेट हो रहा है और उस पूरे को एनालाइज भी करना है। जब 2015 में सिग्नल का मैसेज आया था तब यूं नहीं हुआ था कि तुरंत सबने जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस करी और बोल दिया कि हाँ भाई हमें ग्रेविटेशनल वेव डिटेक्ट हो गई है। रेदर उसके 2, 3, 4, 5 दिन तक कंफर्म किया गया और जब कंफर्मेशन आ गई कि yes we have detected gravitational wave, तब जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी। और फिर उसके बाद तो रिपीटेडली बहुत सारे ऑब्जर्वेशंस आए एंड 2017 में उन तीनों महारथियों को जिनने LIGO को एक रियलाइजेशन में कन्वर्ट किया उनको नोबेल प्राइज दिया गया फिजिक्स की फील्ड में। दोस्तों यहाँ पे बता दूं, LIGO की जो पूरी फैसिलिटी है वो तकरीबन तकरीबन 1.1 बिलियन यूएस डॉलर्स की है। एंड उससे भी बड़ी बात यह है दोस्तों कि LIGO जो है उसका एक सेंटर इंडिया में भी आ रहा है। एक्सपेक्टेड है कि 2024 तक वो ऑपरेशनल हो जाएगा और वो भी एक world class at par with the centres जो कैलटेक और एमआईटी मेंटेन कर रहे हैं उनके बराबर का होगा। It is coming up in Maharashtra and उसके अंदर एक्टिव इन्वॉल्वमेंट है आयु का, पुणे का। एंड इंडिया LIGO जो नाम है इंडिया LIGO, वो 2024 तक ऑपरेशनल भी होने के चांसेस हैं। सो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो जहां पे अपन ने बात करी LIGO के अंदर की टेक्निकल डिटेल्स की कि किस तरीके से पूरा सेटअप होता है। अगर पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, बेल आइकन जरूर दबा देना दोस्तों। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। क्यों दोस्तों मजा आया ना? एक्चुअली ये जो वीडियोस होते हैं ना, ये अपनी इनक्विजिटिवनेस को, अपनी ईगरनेस को, फिजिक्स को जानने की जो अपनी इच्छा है ना, उसको काफी बढ़ा देते हैं। अगर उसी के साथ, उसी के साथ इन्हीं वीडियोस के साथ अगर वही मेंटर तुमको फिजिक्स पढ़ा भी दे तो सोने पे सुहागा हो जाएगा। यानी मैं कहूंगा कि भाई मेरी तो पांचों उंगलियां क्या दसों उंगलियां मेरी घी में आ जाएंगी। सो दोस्तों ऐसी एक अपॉर्चुनिटी मैं तुम सब बच्चों के लिए लाया हूं। मैं अनअकैडमी एटम्स यूट्यूब चैनल पे फ्री में सबको लाइव फिजिक्स पढ़ाता हूं, रोज लाइव आता हूं यूट्यूब चैनल अनअकैडमी एटम्स पे।
मैं पढ़ा रहा हूँ जेई के लिए फिजिक्स, चाहे वो जेई मेन हो चाहे एडवांस हो। रेदर मैं बोलूँगा दोस्तों, इलेवन ट्वेल्थ के बच्चे जो फिजिक्स पढ़ना चाहते हैं, चाहे वो कोई भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, I am there for you, I am teaching it completely and totally free for you guys. तुम सबके लिए मैं लाइव और फ्री पढ़ा रहा हूँ। अपार्ट फ्रॉम that दोस्तों, मैं अनअकैडमी ऐप पे भी स्पेशल क्लासेस ले रहा हूँ जो कि फ्री होती हैं और वो भी लाइव क्लासेस होती हैं, और वहाँ पे भी मैं सभी बच्चों को गाइड कर रहा हूँ और मेंटर कर रहा हूँ फिजिक्स के लिए। लेट्स अंडरस्टैंड फिजिक्स. फिजिक्स से अपन प्यार करना सीखें, फिजिक्स को अगर अपन समझें तो अपने कॉन्सेप्ट्स रॉक सॉलिड हो जाते हैं, और अगर एक बार कॉन्सेप्ट्स रॉक सॉलिड हो गए दोस्तों तो नंबर भी आएंगे, अच्छा परफॉर्मेंस भी होगा और मन से डर भी निकल जाएगा। अगर तुमको मेरे को सर्च करना है अनअकैडमी ऐप पे तो तुमको सर्च करना पड़ेगा Manish ISRO, M A N I S H I S R O, Manish ISRO. ये मेरा आईडी है दोस्तों, जिससे कि तुम मेरे को सर्च कर सकते हो, मेरे को फॉलो कर सकते हो, मेरे को रिव्यूज दे सकते हो और अपना प्यार दिखा सकते हो। अगर तुम किसी भी सब्सक्रिप्शन को लेना चाहते हो अनअकैडमी ऐप पे, या तुम फ्री क्लासेस को अनलॉक करना चाहते हो, तो फ्री क्लासेस को अनलॉक करने के लिए you can use the code Nimbus. बिल्कुल अपना दिल वाला निम्बस, प्यार वाला Nimbus, N I M B U S. Nimbus का कोड यूज करोगे दोस्तों तो जितना भी फ्री मटेरियल है सब अनलॉक हो जाएगा तुम्हारे लिए। और अगर तुम कोई सब्सक्रिप्शन लेते हो, कोई लॉन्ग टर्म कोर्स की प्लानिंग करते हो अनअकैडमी ऐप पे, तो वहां पे भी N I M B U S तुमको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट दिलाएगा दिल से, प्यार से। तो दोस्तों फिर से बता दूं, मैं हूं तुम्हारा mentor friend ManishPurohit. Unacademy Atoms YouTube channel पे रोज आता हूं, लाइव फिजिक्स पढ़ाता हूं फील के साथ रॉक सॉलिड कॉन्सेप्ट्स बनाने के लिए। चाहे तुम कोई भी हो, NEET aspirant, JEE aspirant, K V P Y, N S E P, कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, फिजिक्स तुमको मैं पढ़ा दूंगा। अपार्ट फ्रॉम that Unacademy app पे भी आता हूं in special live classes. See ya there दोस्तों, लव यू ऑल, जय हिंद।